YouTube channel Let's Learn From Home. This is Dhiranjan Tiwari. So friends, हम डिस्कस कर रहे थे M H I zero three master of history के लिए, मास्टर ऑफ आर्ट्स history के लिए ignou. तो फ्रेंड्स, मैं शुरू करूँ उसके पहले मैं बता दूँ कि ये मेरे अपने नोट्स हैं जो मैंने अपनी स्टडी के लिए, अपने एग्ज़ाम के लिए बनाया था। तो राइटिंग थोड़ी सी वैसी हो सकती थी क्योंकि मेरे अपने नोट्स हैं, और डेफिनेटली आप जो ये पॉइंट्स मैंने बनाए हैं आप इनको ही पढ़ के चले जाएंगे तो इस चैप्टर से अनाल स्कूल्स जो हम पढ़ने वाले हैं उससे अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं और टोटल छः सात पेज आराम से लिख सकते हैं। तो आप बस इसको भी पढ़ के जाइए, क्योंकि I know कि आपका ट्वेंटी थर्ड को पेपर है, शायद ट्वेंटी थर्ड फेब को, तो आप चाहते होंगे कि शॉर्ट में नोट्स मिल जाए, तो मैं सोच रहा था अपने ही नोट्स आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूँ तो वो ज़्यादा आसान होगा। तो टाइम किल ना करते हुए प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ignou अपडेट्स को भी लेके हम इस पर आते हैं। एक अलग प्लेलिस्ट है हमारा ignou अपडेट से रिलेटेड, उस पर जितने भी अपडेट्स हैं, जो भी चीज़ें अपडेट होती हैं ignou की इन्फॉर्मेशन जो बहुत ज़रूरी होती हैं आपके लिए, वो हम लेके आते हैं, मैं ही लेके आता हूँ। तो आप उसे सब्सक्राइब, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे फोर्टीन चैप्टर की, जो है अनाल स्कूल की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अनाल इतिहास लेखन के अनाल स्कूल को बीसवीं शताब्दी के इतिहास लेखन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक माना जाता है। उन्नीस सौ उनतीस नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में मार्क ब्लांक और लूसिया फेब्रेब ने अनाल दिस्तुआर इकोनॉमिक एंड सोशल, जिसको हम Annales school Annales social and एक sorry Annales economic and social history, इसकी नाम एक पत्रिका की स्थापना की थी। हम अभी तो बस ये संदर्भ है कि क्या था वो, अब लेकिन क्यों हुआ, उन्होंने उसकी स्थापना क्यों की, उसको हम अगर बैकग्राउंड में देखने की कोशिश करें तो हम देखते हैं कि उसके दो संदर्भ थे, दो कारण थे। पहला जो सामाजिक संदर्भ था, हम उसकी बात करते हैं कि नाइनटीन ट्वेंटी के दशक में फ्रांस दो परस्पर विरोधी घटनाओं, मतलब फ्रांस में, देखिए फिर से वही है, मतलब आप एक बार प्लीज़ देख लीजिएगा। उन्नीस सौ बीस के दशक में फ्रांस दो परस्पर विरोधी घटनाओं को फ्रांस में हो जाएगा। आप इसलिए मैं बताया था कि एक्चुअली मेरा नोट्स है तो आप सिर्फ इसको पढ़ सकते हैं तो पढ़िए, नहीं तो मैं जो बोल रहा हूँ प्लीज़ उस पर ध्यान दीजिएगा। ये दो परस्पर घटनाएं देखने को मिली थी। सबसे पहला था कि विश्व युद्ध समाप्त हो गया था और फ्रांस को अपने परंपरागत जो प्रतिद्वंदी थी जर्मनी, उसके ऊपर विजय प्राप्त हुई थी। आपको पता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी हारा था, फ्रांस जीता था, ठीक है। पहला तो ये था। दूसरी घटना ये थी कि उसी समय विश्व एक आर्थिक मंदी से गुजर रहा था। अब देखिए, विश्व एक तरफ तो फ्रांस जीता था, और जब फ्रांस जीता था, अगर जो लोग history को थोड़ा जानते हैं वो जानते होंगे कि जर्मनी की बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो स्पेशली माइंस वगैरह थी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, वो फ्रांस को दे दी गई थी। और उसी समय नाइनटीन ट्वेंटी एट में ही, नाइनटीन एटीन के बाद जब वो ख़त्म हुआ था, तो वो इकोनॉमिक डिप्रेशन, आर्थिक मंदी जो शुरू हुई थी वो नाइनटीन ट्वेंटी एट में बहुत लास्ट पहुंची थी, जो बहुत डीप हुई थी, पर शुरुआत उसकी अठारह से ही हो गई थी। तो वही कह रहा है कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ, फ्रांस जीता था, लेकिन उसी के साथ एक इकोनॉमिक जो मंदी शुरू हो रही थी तो पूरी दुनिया उसकी तरफ जा रही थी, सारी दुनिया दुनिया की अर्थव्यवस्था को मंदी अपने चपेट में ले रहा था, फ्रांस भी उसी में था। अब चूंकि सारी दुनिया उससे अफेक्ट हो रही थी तो फ्रांस अलग तो हो नहीं सकता था, फ्रांस भी अफेक्ट हुआ था। बट अब प्रश्न ये उठता है कि यह कैसे पॉसिबल हुआ, एक ऐसी कंट्री जो अभी अभी जीत के आ रही है और उसने जर्मनी के कुछ ऐसे पार्ट्स पे कब्जा कर लिए हैं जो हमेशा से एक इंडस्ट्रियल हब रहे हैं, उसके बावजूद भी उसकी हालत इतनी बुरी कैसे हो सकती है। तो प्रश्न यही था कि शक्तिशाली राज्य जो अभी विजयी हुआ है वो इतना असहाय कैसे हो सकता है। अब इसी प्रश्न इसी इतिहास लेखन ने मतलब वही इतिहास लेखन ने आत्मनवीनीकरण का यह सामाजिक संदर्भ था जिसे अनाल दिवस्तुकार इकोनॉमिक एसोसियाल ने रेखांकित किया। तो जब ये तो पहला सामाजिक संदर्भ था कि ये ऐसी घटना हुई तो जो ये इकोनॉमिक सॉरी हिस्टोरियन थे उन्होंने इस चीज़ के बारे में सोचने पे मजबूर किया उनको कि यार ये कैसे हो गया। इसका एक बौद्धिक संदर्भ भी था, उसको भी हम देख लेते हैं। पहले हम ये बात कर रहे हैं कि आखिर ये जो अनाल स्कूल है उसकी स्थापना हुई क्यों, तो उसके दो संदर्भ थे, एक सामाजिक दूसरा बौद्धिक। बौद्धिक संदर्भ क्या था वो हम देखते हैं कि इसका एक बौद्धिक संदर्भ भी था। यह समय यह इस समय तक अनेक विषयों ने जन्म रखा, मतलब इस समय तक अनेक विषयों ने जन्म ले रखा था, जिसमें सामाजिक और सांस्कृतिक, मानव विज्ञान, मानव भूगोल और मानव विज्ञान थे। मतलब उस समय तक बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स थे जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते थे। उस समय इतिहास को उपहास का विषय मानना बनना पड़ता था, History को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी। सभी को पता है कि इतिहास एक ऐसा विषय है जो उसका रियल लाइफ से बहुत ज़्यादा कनेक्शन नहीं होता, इसलिए लोग उसे नेग्लेक्ट कर देते थे, इसलिए उसे लोग एक हास्य की नज़र से देखते थे कि यार ये तो कुछ है ही नहीं। तो वही है कि अगर इतिहास का अध्ययन होता भी था तो शासक वर्ग और उसके परिवार से जुड़े लड़ाइयों के बारे में होता था। आप कभी भी History उठा के देख लीजिए, चाहे आप मिडिएवल उठाइए, चाहे आप अर्ली मॉडर्न उठाइए या फिर लेट एंशिएंट उठाइए, हर जगह आपको सिर्फ एक ही चीज़ देखने को मिलेगी, वो होगी History में कि शासक कौन था, उसने क्या क्या किया, कैसी ऐसी लड़ाइयाँ थी। तो सबको लगता था कि इतिहास सिर्फ इन्हीं चीज़ों के लिए बना हुआ है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद फिर देखिए इतिहास के स्रोतों के इस्तेमाल को लेकर भी सवाल था। अब इतिहास के जो सोर्स इस्तेमाल किए जाते थे, एक तो पहले तो किए नहीं जाते थे, उनको लगता था इतिहास में सिर्फ और सिर्फ लड़ाइयाँ और राजा वगैरह उनकी फैमिली के बारे में बताया जाएगा। बट अगर कुछ लोग उसका अध्ययन करते भी थे तो वो सिर्फ सोर्स, लिमिटेड सोर्स होते थे। इतिहासकार जो होते थे, देखिए इतिहासकार अभिलेखागारों अभिलेखागारों मतलब जहाँ पर वो आ, उनसे जुड़ी हुई चीज़ें रखी जाती हैं एंशिएंट इतिहास से रिलेटेड, वहाँ उसको एक पवित्र स्थान मानते थे। उनको लगता था कि जो चीज़ें पहले मैं पढ़ लेता हूँ फिर एक्सप्लेन करूँगा, एक पवित्र स्थान मानते थे। वे किसी भी वक्तव्य को या उसके साक्ष्यों को अभिलेखागारों में रखी फाइलों में देखते थे, उसमें अगर वर्णन नहीं है तो वे इतिहास नहीं माना जाता। तो वही चीज़ है कि वो अभिलेखागारों को इतना पवित्र मानते थे कि उन्हें लगता था कि अगर इतिहास को समझना है, इतिहास को जानना है, तो आप अभिलेखागारों की जो फाइलें रखी हैं, जो चीज़ें रखी हैं, उनको देखो, अगर उसमें उसका वर्णन है तो वो इतिहास है, अगर नहीं है तो नहीं है। वो नई चीज़ समझना, नई चीज़ जानना नहीं चाहते थे। उनको लगता था कि जो अभिलेखागार है उसमें रखी हुई चीज़ें ही सत्य हैं, सॉरी सत्य हैं और कुछ नहीं है। तो ये चीज़ें उन्होंने देखी। फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि एक वीडियो में ही ये पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो अब ये दो चीज़ें ऐसी थीं कि वहाँ के जो फ्रांस के जो दो लोग थे, तो दोस्त, उनको ये चीज़ें मोटिवेट की, इन चीज़ों ने इंस्पायर किया कि हमें कुछ अलग करना चाहिए। फ्रांस की स्थिति उनसे देखी नहीं गई। तो अब हम देखेंगे कि अनाल की स्थापना कैसे हुई। तो दो दोस्त मार्क ब्लांक और लूसिया फेवर्स ने इस तरह से इतिहास पढ़ने और समझने से परेशान होकर नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में एक पत्रिका, एक मैगजीन निकाली जिसका नाम था अनाल दिस्तुआर इकोनॉमिक और सोशल। उसका प्रकाशन शुरू कर दिया। अब देखिए, उस उन्होंने जब प्रकाशन शुरू किया तो उनका मेन सब्जेक्ट क्या होता था। शुरू में इस पत्रिका ने समकालीन सरोकारों से जुड़े मुद्दों पर अपना ध्यान केंद्रित रखा ताकि पैदा हो रहे संकट की जड़ों तक जा सके। उस समय जो चीज़ें चल रही थी, जो सिचुएशन बनी हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में, क्योंकि नाइनटीन ट्वेंटी नाइन आपको याद होगा तो नाइनटीन ट्वेंटी एट एक ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन था, जिसे अभी तक का सबसे बड़ा डिप्रेशन माना जाता है। तो नाइनटीन ट्वेंटी एट में जो चीज़ें हो रही थी नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में भी तो वो दिखेंगी। तो उन्होंने उस टाइम जो चीज़ें हो रही थी उसका सामाजिक संदर्भ देखना शुरू कर दिया कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, ताकि उन्हें समझ में आए कि जो चीज़ें चल रही हैं वो एक्चुअल में कहाँ से आ रही हैं। तो शुरू में उन्होंने सिर्फ उसी पर फोकस किया। उसके बाद तेज़ी से समय के साथ इसने मध्यकालीन और प्रारंभिक आधुनिक इतिहास सॉरी इतिहास पर अपना ध्यान केंद्रित किया। अब धीरे धीरे समय के साथ जैसे बदलाव आया, उन्होंने फिर मध्यकालीन और प्रारंभिक आधुनिक इतिहास, अभी तो ये समकालीन इतिहास की बात कर रहे थे जो चल रहा है, अब इसके बाद धीरे धीरे उन्होंने मध्यकालीन और प्रारंभिक जो आधुनिक इतिहास था उसके बारे में भी अध्ययन करना शुरू कर दिया, उस पर भी ध्यान केंद्रित करना शुरू कर दिया। यह कहते थे कि अपने विषय में गंभीरता के साथ जुड़े होने के साथ साथ दूसरे विषयों का भी साथ देना चाहिए और अंतर्विषयिक अनुसंधान से अनेक फायदे होंगे जिससे समग्र इतिहास का निर्माण किया जा सकता है। देखिए, अगर आप बात करेंगे अनल के जो अनल स्कूल है या अनल स्कूल का जो एक उद्देश्य था या फिर आप कह लो कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि उसका क्या रिजल्ट आया। उन्होंने जो अंतर विषयिक इंटरडिसिप्लिनरी जो एक्टिविटीज़ थी या स्टडी थी उस पर फोकस करना शुरू कर दिया। पहले ऐसा नहीं होता था, इतिहास को एक अलग विषय मान लिया जाता था या विषय ना भी माना जाता था।
बट इन्होंने क्या किया कि नहीं, आप इतिहास को पढ़ रहे हैं तो इतिहास के साथ साथ और भी विषयों को पढ़िए, और भी विषयों को जब पढ़ेंगे तो आप समग्र इतिहास का निर्माण कर सकते हैं। उस समय सोसाइटी में क्या चल रहा था, उस समय इकोनॉमी में क्या चल रहा था, उस समय कल्चर्स कैसे थे, जब आप इन सारी चीज़ों को मिलाएंगे तब आप एक इतिहास बता पाएंगे कि उस समय का इतिहास क्या था और जो वर्तमान में है वो क्यों है। तो उन्होंने यही अंतर्विषयिक अनुसंधान, इंटरडिसिप्लिनरी जो रिसर्च था, उस पर फोकस किया। उसके बाद बात करते हैं कि समग्र इतिहास जिसे अनाल तैयार करना चाहते थे, समग्र इतिहास, वही समग्र इतिहास मतलब टोटल History की जब बात हो रही थी कि सारे इंटरडिसिप्लिनरी स्टडी के बाद आप जो इतिहास बताएंगे वही एक सक्षम होगा, वही एक मेन इतिहास होगा, उसी को वो समग्र इतिहास कह रहे थे। जिसे अनाल तैयार करना चाहते थे वह सच्चा इतिहास था, जिसका अर्थ था इस विषय को विस्तार देना जिससे अतीत का कोई भी हिस्सा या पहलू पहलू का अध्ययन बाहर ना रह जाए। तो वो समग्र इतिहास तैयार करना चाहते थे ताकि जहाँ से भी हो सके, जिस तरह से भी हो सके इतिहास को इकट्ठा करो, ताकि इतिहास का कोई भी पहलू न छूट जाए, चाहे वो सामाजिक हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो, कोई भी पहलू हो वो छूटा न रहे, वैसा वो तैयार करना चाहते थे। इसके फलस्वरूप इतिहासकारों के अन्वेषण के लिए नए नए विषयों के द्वार खुले। अब क्या हुआ, जब ये शुरू हुआ तो इससे जो इतिहासकार थे उनके सामने नए नए सब्जेक्ट आए कि नहीं, हम इस पर भी रिसर्च कर सकते थे, हम उस पर भी। पहले लगता था कि नहीं, आपको सिर्फ राजा रानी और उनके किस्से, उनकी कहानियाँ, उनकी लड़ाइयाँ, इस पर ही रिसर्च करना है, यही इतिहास है। पर अनाल स्कूल की जो इनिशिएटिव थे, जो उनके योगदान थे, उससे ये हुआ कि नहीं, आप चाहें तो आप आर्थिक स्थिति का भी अध्ययन कर सकते हैं, आप राजनीतिक तो कर ही रहे हैं, आप सैन्य का भी कर सकते हैं, आप सांस्कृतिक का कर सकते हैं, आप सामाजिक का कर सकते हैं। तो इस तरह से नए नए विषय सामने आने लगे। ओके फ्रेंड्स, तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। प्लीज़ अगर कोई प्रॉब्लम होगी या कुछ होगा तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। उसके बाद खुद मार्क ब्लांक ने क्या किया, अपनी पुस्तक the feudal society nineteen thirty six में सामंतवाद के अध्ययन के दौरान सभी पहलुओं पर ध्यान देकर अध्ययन का विशाल ढांचा खड़ा किया। तो शुरुआत उन दोनों दोस्तों में से एक ने खुद की, जैसे कि मार्क ब्लांक ने अपनी पुस्तक लिखी the feudal society nineteen thirty six में, उन्होंने उसमें सामंतवाद के अध्ययन के साथ साथ बाकी जो पहलुएं थे उससे रिलेटेड जो जो चीज़ें थी उन सबका अध्ययन किया, ताकि एक समग्र एक इतिहास तैयार हो सके, एक विशाल ढांचा तैयार हो सके। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद जो उनके दूसरे दोस्त थे लूसिया फेवर्स, उन्होंने अपनी पुस्तक the problem of unwilling in the sixteen century the the religion of Revela nineteen forty two में, जिसमें उन्होंने भावनाओं और विश्वासों के क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा अन्वेषण किया। क्योंकि जब आप इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं, और सच्चा इतिहास वही होगा जो तथ्यों के साथ हो, तथ्यों के साथ के साथ साथ वहाँ उस समय के जो लोग थे, जो उनकी थिंकिंग थी, जो उनका बिलीफ था, विश्वास था, अगर उसको पता चलेगा, आप जब उसको समझेंगे तब आप समझ पाएंगे कि उस दौरान जो चीज़ें हो रही थी वो क्यों हो रही थी। तो लूसिया फेबर्स ने अपनी जो पुस्तक लिखी, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि the problem of unwilling in the sixteen century the religion of रेवेला नाइनटीन फोर्टी टू में। उसमें उन्होंने इन सारी क्षेत्रों पर ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च किया। इस तरह इतिहास अब सम्मान समाज विज्ञान का हिस्सा बनता जा रहा था। तो इस तरह से जो एक इतिहास था वो ना सिर्फ राजा रानियों का बल्कि एक सोसाइटी का भी, सोसाइटी की History भी बनता जा रहा था कि सोसाइटी में क्या चल रहा था। तो वो समाज समाज विज्ञान के सोशल साइंस का भी एक हिस्सा बन रहा था। इस तरह से इतिहासकारों के लिए एक प्रकार का निमंत्रण था कि वे अन्य विषयों का भी अध्ययन करें ताकि वे एक समग्र इतिहास पर ध्यान केंद्रित कर सकें। तो इस तरह से जो अनाल स्कूल था उसका एक मोटिव था कि जो बाकी इतिहासकार हैं उनको एकजुट किया जा सके ताकि वो अलग अलग विषय पर रिसर्च कर सकें। एक एक ये एक रास्ता दिखा रहे थे इतिहासकारों के लिए कि नहीं, इतिहास सिर्फ एक चीज़ की बात नहीं करता, इतिहास हर चीज़ में है, आप किसी भी सब्जेक्ट को लेकर इतिहास का अध्ययन कर सकते हैं। इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम यह हुआ कि इतिहास और अर्थशास्त्र का विलय हुआ। अब History और इकोनॉमिक्स दोनों एक साथ आ गया और एक आर्थिक इतिहास का जन्म हुआ। अर्नेस्ट लेब्रास, अब जो ये पॉइंट छोटे छोटे जो की पॉइंट्स हैं अगर इन्हें आप ऐड करेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। अर्नेस्ट लेब्रास ने the crisis of the French economy at the end of ancient regime and the beginning of the revolution beginning of the revolution nineteen forty four. अब उन्होंने जो बुक लिखी थी उसमें अर्नाट लेब्रास ने जो बुक लिखी थी the crisis of the French economic at the end of ancient regime and the beginning of the revolution nineteen forty two, उसमें उन्होंने क्या किया, उसने उन्होंने उसमें उन्होंने क्या लिखा, ये इतिहास एक ऐसी दीर्घकालिक प्रवृत्तियों को ढूंढने का प्रयास किया जो आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन को समझने और भविष्य का अनुमान लगाने में मदद कर सके। देखिए यही मेन था कि अर्नेस्ट लेब्रास ने जो बुक लिखी the crisis of the French economic at the end of the ancient regime and the beginning of the revolution nineteen forty four, in nineteen forty four में जो बुक लिखी, आप नाम से देखिए कि फ्रेंच इकोनॉमी में जो एंशिएंट रिजीम में ऐसे क्या क्या क्राइसिस थे जिसकी वजह से ये इतना बड़ा बदलाव आया। तो उन्होंने उस चीज़ को ढूंढने की कोशिश की कि इतिहास में ऐसी कौन कौन सी प्रवृत्तियाँ थी, ऐसा कौन कौन सी रीज़न थे या काम हो रहे थे जिसकी वजह से एक आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन हुआ और भविष्य में ये सारी चीज़ें आईं। ओके फ्रेंड्स, तो ये मेन चीज़ें थी। उसके बाद हम बात करेंगे कि अनालवादी धार धारा जो थी उसका योगदान क्या था। कंट्रीब्यूशन को देखिए तो सबसे पहले तो महत्वपूर्ण अर्थों में देखें तो अनालवादी इतिहास लेखक एक तरफ प्रत्यक्षवाद और मार्क्सवाद के विरासत का विरोधी था और दूसरी तरफ इसी की अपनी विरासत के रूप में हासिल किया। एक तरफ तो वो मानते थे कि जो प्रत्यक्षवाद है और मार्क्सवाद है वो चीज़ें नहीं है, अनाल मानते थे कि नहीं ये गलत है, आप सिर्फ किसी एक चीज़ को लेके नहीं बैठे रह सकते हैं। और जो उन्होंने नहीं जो नहीं जानते कि प्रत्यक्षवादी क्या होता है, आप प्लीज़ हमारा हमारे और भी लेक्चर्स हैं उनको देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा।
तो और दूसरी तरफ एक तो उसका विरोध करते थे, दूसरी तरफ इन्होंने जब समग्र इतिहास को समझने की कोशिश की तो इन्होंने उसकी को प्रत्यक्षवादी विचारधारा और मार्क्सवादी जो विचारधारा थी उसी को अपना बेस बनाया और उसको एक्सप्लेन किया, उसको और दूर तक ले गए। तो पहला योगदान तो ये था। उसके बाद आते हैं हम, उसके बाद है इन्होंने समग्र इतिहास का जो सपना देखा था वह यह बिना प्रत्यक्षवाद या मार्क्सवाद को पूरा करना चाहते थे, परंतु यह संभव नहीं था, क्योंकि किसी भी तथ्य के विश्लेषण करने के लिए या तो प्रत्यक्षवाद या मार्क्सवाद के आधार पर देखा जा देखना होता है या कार्य कारण के आधार पर इसका अध्ययन करना चाहिए चाहेंगे। तो जो हमने भी बात की कि नहीं, ये जो चीज़ें दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि समग्र इतिहास जो है <clears throat> वो बिना प्रत्यक्षवाद या मार्क्सवाद के पूरा कर सकते हैं, परंतु ऐसा बिल्कुल संभव नहीं था, क्योंकि जब भी आप किसी भी तथ्य का विश्लेषण करेंगे तो या तो कार्य कारण संबंध पे करेंगे या प्रत्यक्षवाद पे करेंगे। तो देखिए ये दोनों चीज़ें, शायद मार्क्सवाद तो अभी शायद एक्सप्लेन मैं नहीं किया हूँ क्योंकि मुझे बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लगा वो, हालांकि इंपॉर्टेंट है बट कोशिश करूँगा कि आगे हो जाए। तो ये कार्य कारण संबंध और प्रत्यक्षवाद ये हमारा हो चुका है लेक्चर, तो आप प्लीज़ अगर नहीं समझ में आया तो आप वहाँ देख सकते हैं। तो उसी के आधार पर आप इतिहास का अध्ययन करना चाहेंगे। तो एक तो योगदान ये था इनका, पर परंतु जो भी हो इनके बावजूद भी अनाल स्कूल ने एक ऐसी परंपरा का विकास किया जहां इतिहास को ना सिर्फ एक ऐतिहासिक राजाओं, युद्धों या लड़ाइयों के बारे में बताने वाला बल्कि एक समग्र विषय के रूप में देखना शुरू किया गया, जिसमें अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, राजनीति के अन्य विषय भी शामिल थे। तो अब मेन चीज़ यही थी कि अनाल ने जो स्कूल ने जो शुरू किया that was pretty important कि history is not all about kings, war and their families, relations and all. जो हम इतिहासों में अगर आप देखिए तो देख देखने को मिलती हैं। आप कितनी भी इतिहास की मूवीज़ देख लीजिए जो history बेस्ड हैं, every movie shows only that the king, kingdom and their wars. But Annales ने जो दिखाने की कोशिश की, उन्होंने दिखाया गया कि history not is all हाँ history is not all about king, it's more vast than a narrow mind. अब मतलब छोटी सी जो चीज़ें हैं उससे कहीं ज़्यादा है। It's about economics, it's about sociology, it's about politics. तो वो सारी चीज़ें उन्होंने देखना शुरू किया और एक एक नया स्कोप लेकर आया। उसके बाद हम देखे थे कि इन्होंने इतिहासकारों की इस धारणा को भी बदलने की कोशिश की कि अब लेखागार में रखी पुस्तकों में तथ्य से भी परे बहुत कुछ है, हमें उन्हीं तक सीमित नहीं रहना चाहिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो इन्होंने दिखाने की कोशिश की कि जैसे हमने पहले ही पॉइंट में पढ़ा था कि वो इतिहासकार जो थे वो मानते थे कि जो अभिलेखागार है, जो म्यूजियम है, वही सब कुछ है, अगर उसमें कोई चीज़ नहीं है तो वो इतिहास नहीं हो सकती। तो इन्होंने ये दिखाने की कोशिश की कि नहीं, वही सब कुछ नहीं है, क्योंकि वहाँ पर रखी वाली चीज़ें भी ढूंढी गई होंगी, कुछ कुछ लोगों ने ढूंढा ही होगा, हो सकता है उनसे कुछ मिस हो गया हो। तो इन्होंने बोला कि नहीं, उससे भी बहुत सारी उससे भी अलग बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हमें उन्हीं तक सीमित नहीं रहना चाहिए। तो ये हमारा अनाल स्कूल था।
जो भी पॉइंट्स इसमें हैं अगर आप उसी को ठीक से समझ लेंगे तो I hope कि आप बेटर अंडरस्टैंडिंग के साथ एग्ज़ाम देंगे और एक अच्छा पेपर लिख के आएंगे। तो ये तो सिक्सटीन है उत्तर आधुनिकवाद हस्तक्षेप। देखते हैं इसके बाद मैं और भी चीज़ें अपलोड करूँगा। क्योंकि ये मेरे नोट्स हैं तो हो सकता है आपको हैंड राइटिंग समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही हो, तो please I am sorry for that. But मेरे नोट्स तो मुझे लगा पूरी बुक एक्सप्लेन करने से अच्छा है कि मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूँ। हाँ, अगर आपको बुक चाहिए तो मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक प्रोवाइड कर दूँ जहाँ से आप बुक को डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको बुक पढ़ना है तो। Okay, thanks for watching. Please अगर आपने अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, और आपके मित्र हैं, आपके दोस्त हैं तो आप उन्हें भी शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। Thank you so much, keep watching.